देखिए इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। दो नल किसी होज को 20 और 30 घंटे में पानी से भर सकते हैं। तो ध्यान दीजिएगा बात पे। हम मान लेते हैं पाइप ए टंकी को 20 घंटे में भरता है, दूसरा पाइप बी टंकी को 30 घंटे में भरता है। दोनों का एलसीएम निकाल लेंगे। जो एलसीएम बनेगा ये आया 60। ये टंकी की टोटल कैपेसिटी बनेगी कि टंकी भाई हमारी हम मान लेंगे 60 लीटर की है। अब 20 घंटे में पाइप ए 60 लीटर पानी भरता है तो हर घंटे में कितना पानी भरेगा? 3 लीटर। पाइप बी 30 घंटे में 60 लीटर पानी भरता है तो हर घंटे में कितना पानी भरता होगा? 2 लीटर। क्वेश्चन ये कह रहा है जब होज का एक बटा तीन भाग पानी से भर जाता है, कितना भाग भाई? एक बटा तीन भाग पानी से भर जाता है। ध्यान रखिएगा टोटल टंकी 60 लीटर की है, वो कह रहा है एक बटा तीन भाग पानी से भर चुका है, मतलब भाई एक बटा तीन करेंगे तो कितना लीटर पानी भर चुका है? 20 लीटर। अब 20 लीटर पानी भरने में कितना टाइम लगा होगा ए और बी को? ए और बी ध्यान देंगे हर घंटे में तीन और दो पाँच लीटर पानी भरते हैं। हर घंटे में कितना पानी भरते हैं मिलकर भाई? पाँच लीटर। तो 20 लीटर पानी भरने में उन्होंने कितना टाइम लिया होगा? 20 को 5 से डिवाइड करेंगे, 4 घंटे उन्होंने लिए होंगे। अब क्वेश्चन में आगे बोला गया है कि भाई टंकी में छिद्र हो जाता है जिससे कि एक बटा तीन पानी बाहर निकल जाता है। ठीक है, जो दोनों पाइप भरेंगी उसका एक बटा तीन भाग पानी का तो बाहर निकल जाता है। दोनों पानी, दोनों पाइप कितना पानी भरती है मिलकर भाई? पाँच लीटर। वो कह रहा है एक बटा तीन पानी निकल गया। भाई ध्यान से सुनिएगा, एक बटा तीन पानी निकल गया मतलब तीन में से एक पानी तो भाई निकल जाता है, तो बचा कितना पानी? दो बटे तीन। तो भाई टोटल पाँच लीटर पानी दोनों पाइप भरती थी, बट एक बटा तीन निकल गया, तो अब कितना पानी भरेगा? दो बटा तीन, मतलब अब दोनों मिलकर दस बटे तीन लीटर पानी भरेंगे। दोनों मिलकर कितना पानी भरेंगे पाइप भाई? दस बटे तीन लीटर। अब टंकी में था साठ लीटर, बीस लीटर हमने भर दिया, बचा कितना? चालीस लीटर। चालीस लीटर पानी भरना है दस बटे तीन की स्पीड से, दस बटे तीन की स्पीड से, तो दस बटा तीन से इसको भाग कर देंगे तो ये आ जाएगा बारह घंटे। कितने घंटे आ जाएंगे? बारह घंटे। तो क्वेश्चन में पूछा गया टोटल कितना टाइम लगेगा टंकी को भरने में? चार घंटे और बारह घंटे, टोटल सोलह घंटे का टाइम लगेगा टंकी को भरने में। Option third. Thank you.